लेटिस्ट अपडेट के एकोडिंग ZOMIE MEE A4 जो की इंडिया के अंदर हम लोगो बहुत चल्दी देखने को मिलेगा और ZOMIE MEE A3 का एक यूथ सकसेसर होने वाला है ZOMIE MEE A4 जिसके अंदर हम लोगो बेटर स्पेक्स देखने को मिलेगा has compared to the ZOMIE MEE A3 पर pricing हम लोगो similar देखने को मिलेगा MEE A3 के जैसा ZOMIE MEE A4 का भी pricing इंडिया के अंदर बहुत कम होने वाला है पर specs में difference देखने को मिलेगा ZOMIE MEE A4 के अंदर हम लोगो बेटर specs देखने को मिलेगा ZOMIE MEE A3 से तो यहाँ पर ZOMIE MEE A4 जो की बहुत अच्छा smartphone होने वाला है वो भी mid range के pricing में तो अगर आप लोगों को ZOMIE MEE A4 के बारे में full detail में जानना है तो आप इस वीडियो को पूरा end तक देखिए क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले है ZOMIE MEE A4 के specs के बारे में, pricing के बारे में और India release date के बारे में तो वीडियो बहुत जादा interesting होने वाला है स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को without wasting any more time Let's jump into the video स्टार्ट करते हैं ZOMIE MEE A4 के specs से डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं 6.67 इंच का डिस्प्ले इस फोन के अंदर देखने को मिलेगा जहाँ पे 1080p का resolution मिलने वाला है मतलब कि Full HD Plus का resolution इस फोन के अंदर देखने को मिलेगा और डिस्प्ले में Super AMOLED का पैनल मिल रहा है डिस्प्ले में 90Hz का refresh rate भी देखने को मिलेगा और डिस्प्ले में एक single punch hole cutout रहने वाला है जो कि टॉप left corner में shift किया गया है और Super AMOLED का पैनल मिल रहा है तो in display fingerprint scanner इस फोन के अंदर देखने को मिलेगा performance के बारे में बात करते हैं Snapdragon 730G chipset इस फोन के अंदर देखने को मिलेगा जो कि Snapdragon के तरप से latest chipset है और बहुत ही powerful chipset है और gaming के लिए ये chipset बहुत best chipset है 2.3 GHz पे clock है RAM के बारे में बात करते हैं 6GB 64GB, 6GB 128GB और 8GB 128GB इस फोन का एक lower variant भी होने वाला है पर अभी तक कोई confirmation नहीं है ये phone Android 11 के साथ आने वाला है जहां पे pure stock Android experience बहुत अच्छा देखनी को मिलेगा और latest update के according इस फोन के अंदर NAPC का support भी देखनी को मिलेगा कैमरे के बारे में बात करते हैं तो quad camera setup इस फोन के अंदर देखनी को मिलेगा जहां पे primary camera मिलने वाला है 64MP का followed by 16MP ultra wide angle lens followed by 8MP telephoto lens followed by 5MP depth sensor rear के साथ में camera हम लोगों को बहुत अच्छा देखनी को मिल रहा है बात करते हैं front facing camera के बारे में front में देखनी को मिलेगा 44MP का AI selfie camera front में हम लोगों को latest selfie camera देखनी को मिल रहा है battery और charging के बारे में बात करते हैं 5200 mAh का battery इस phone के अंदर देखनी को मिलेगा तो battery इस phone के अंदर हम लोगों को बहुत अच्छा देखनी को मिल रहा है ऐसे normal uses के लिए battery इस phone के अंदर really में बहुत अच्छा देखनी को मिल रहा है और battery इस phone के अंदर increase किया गया है charging के लिए 27 weight का एक fast charger देखनी को मिलेगा जो कि box के साथ ही आने वाला है cable इस phone के अंदर हम लोगो type support देखनी को मिलेगा और 3.5 mm का audio jack भी इस phone के अंदर देखनी को मिलेगा pricing के बारे में बात करते हैं तो zombie me A4 का pricing होने वाला 12-15,000 रुपे के range में 12,000 से 15,000 रुपीस के range में तो जैसे कि इस phone का pricing हम लोगो बहुत अच्छा देखनी को मिल रहा है बहुत ही कम pricing में better specs इस phone के अंदर देखनी को मिल रहा है और pricing भी almost इस phone का confirm है क्योंकि zombie me A3 का भी pricing India के अंदर बहुत कम था इसलिए zombie me A4 का भी pricing India के अंदर कम रहने वाला है तो अगर आप लोग zombie me A4 के लिए wait करना जाते हैं तो wait कर सकते हैं क्योंकि इस phone का pricing हम लोगो बहुत अच्छा देखनी को मिल रहा है release date के बारे में बात करते हैं तो zombie me A4 का release date होने वाला है April के end तक या फिर में के first week पे ज़्यादा चांस है कि में के first week पे officially zombie me A4 इंडिया के अंदर release होने वाला है तो अगर आप लोग wait करना चाते हैं तो wait कर सकते हैं zombie me A4 के लिए hope करता हूँ आप लोगो को ये वीडियो helpful लगा है अगर आप लोगो को ये वीडियो helpful लगा है तो आप इस वीडियो को like कर दिजी share कर दिजे चैनल पे अगर नए है तो चैनल को अभी subscribe कर लिजे पास वाले bell notification को भी जरूर से enable कर लिजे और comment करके मुझे जरूब रताइए best part of this वीडियो तो मैं मिलता हूँ मेरे next वीडियो में